हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक बार से स्वागत है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेकंड वीडियो जो कि है आपकी General Science का। ये RRB ALP और TECHNICIAN के स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। और आज की जो वीडियो है हमारी सेकंड वीडियो है, इसके अंदर जो हम यूनिट एंड मेजरमेंट ही जो है पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। हमारा सेशन जो हमने स्टार्ट किया था वो मापन और मात्रा के बारे में ही डिस्कशन कर रहे थे, तो उसके आगे के फैक्ट पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट अब हम पढ़ेंगे मापन में त्रुटियाँ। जो एरर इन मेजरमेंट होती हैं उनके अंदर जो त्रुटियाँ होती है वो हम किस तरीके से मेजरमेंट करते हैं वो देखेंगे। तो मापन और त्रुटि की हम डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन आपकी होती है कि किसी राशि की वास्तविक मान, ठीक है, जो रियल वैल्यू होती है, ठीक है, और मापे गए मान, ठीक है, के बीच के अंतर को क्या कहते हैं, मापन त्रुटि कहते हैं। देखिए ट्रू वैल्यू और जो डिफरेंस होता है उनके बीच की जो मेजरमेंट किया जाता है उसको क्या कहते हैं, आपकी एरर वैल्यू, एरर मेजरमेंट कहलाता है। ठीक है, देन उसके बाद आपका देखिए एक्यूरेसी, एक्यूरेसी यथार्थता, जिसको इंग्लिश में कहते हैं एक्यूरेसी, है ना, क्या बोलते हैं एक्यूरेसी, और हिंदी में कहते हैं यथार्थता। तो मापन की यथार्थता या मापन की एक्यूरेसी इस बात का माप है कि या मेजरमेंट है कि मापा, मापा गया मान राशि के वास्तविक मान के कितने करीब है। तो ये एक बेसिक चीजें हैं जो आपको पता होना चाहिए। अब होती है परिशुद्धता, उसके अंदर भी अब आता है दूसरा पॉइंट, परिशुद्धता क्या होती है। यह माप में विस्तार तथा सूक्ष्मता के स्तर को मापता है। यह दर्शाता है कि किसी राशि को यथार्थता के साथ उसके रिवोल्यूशन या सीमा के अंदर किसी सीमा तक मापा जाता है, तो उसको कहते हैं परिशुद्धता। मतलब उसकी सूक्ष्म स्तर तक की मेजरमेंट या फिर किसी राशि की रिजोल्यूशंस जो इसकी एक लास्ट लिमिट हो सकती है, उसी को क्या है, परिशुद्धता के अंतर्गत हम लेते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए, बेसिक चीज़ है और ये एग्जाम में भी पूछी जा सकती है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं, सामान्य तौर पर मापन त्रुटियों को निम्न प्रकार वर्गीकृत किया गया था, मतलब क्लासिफाइड किया गया है या फॉलो किया गया। जैसे कि पहली, पहली आपकी एरर होती है क्रमबद्ध त्रुटि, जिसको इंग्लिश में कहते हैं डियर सिस्टमेटिक एरर। ठीक है, तो ये वो त्रुटियाँ हैं जो पॉजिटिव मतलब धनात्मक या ऋणात्मक होती हैं, एक ही दिशा में होती हैं। ठीक है, जिसको सिस्टमेटिक एरर क्या होती है, जो एक तो या तो पॉजिटिव या निगेटिव हो सकती है और एक ही दिशा में होती है, मतलब एक दिशा में बढ़ रहा है तो एक ही दिशा में बढ़ती रहती है, तो उसको क्या कहते हैं, सिस्टमेटिक एरर। और सिस्टमेटिक एरर कुछ स्रोत इस प्रकार हैं, जैसे कि आपकी हो सकती है भाई इंस्ट्रूमेंटल एरर हो सकती है, आपकी पर्सनल एरर हो सकती है, या आपकी प्रयोगात्मक तकनीक या प्रक्रिया में अपूर्णता के कारण हो सकती है।
तीन तरीके से हम इसको सिस्टमेटिक एरर को अब ले सकते हैं। हिंदी में आप उपकरण त्रुटियाँ कहते हैं, इंग्लिश है ना, व्यक्तिगत त्रुटियाँ कहते हैं, प्रयोगात्मक तकनीक या प्रक्रिया में अपूर्णता कहते हैं, इम्परफेक्शन, इम्प्लीमेंट, एक्सपेरिमेंटल टेक्निक और प्रोसीजर, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको थोड़ा सा इनका ज्ञान होना जरूरी है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं त्रुटि के दूसरे प्रकार में, जिसको हम कहते हैं यदाचित त्रुटियां। तो यो होती, इसको इंग्लिश में कहते हैं रैंडम एरर्स, ठीक है। रैंडम एरर्स विथ एरर्स त्रुटियां हैं जो अनियमित रूप से अनियमित रूप से होती हैं, ठीक है, मतलब इरेगुलर, इसलिए इसे इसलिए इसे चिन्ह और आकार के संबंध में यदाचित होती हैं। दूसरी होती है आपकी अल्पतमांक त्रुटि, जिसको कहते हैं लीस्ट काउंट एरर। तो मापक यंत्र द्वारा मापा जा सकने वाला सबसे छोटा मान उसका अल्पतमांक कहलाता है। दूसरी होती है आपकी निरपेक्ष त्रुटि, जिसको कहते हैं एब्सोल्यूट एरर। तो एब्सोल्यूट एरर क्या होती है? व्यक्तिगत माप, है ना, व्यक्तिगत माप और मात्रा के वास्तविक मान के बीच के अंतर को, है ना, आप यहाँ से देख सकते हैं कि व्यक्तिगत मान और मात्रा के वास्तविक मान के बीच के अंतर के परिमाण को माप की निरपेक्ष त्रुटि कहा जाता है, है ना। तो आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट आपका सापेक्ष, जिसको इंग्लिश में कहते हैं रिलेटिव एरर, है ना। तो इसको आप पढ़ेंगे कि मध्य माध्य निरपेक्ष त्रुटि या और मात्रा के मध्य मान के अनुपात को सापेक्ष त्रुटि या भिन्नात्मक त्रुटि कहा जाता है, ठीक है डियर। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका बात है सार्थक अंक, जिसको कहते हैं सिग्निफिकेंट फिगर, है ना। सार्थक अंक के बारे में आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। तो सार्थक अंक क्या होते हैं? वे अंक जो विश्वसनीय रूप से और पहले अनिश्चित अंक के साथ ज्ञात होते हैं सार्थक अंक कहलाते हैं। जैसे कि आप एक डिजिट के रूप में देख सकते हैं, जैसे कि आपका one five zero eight point zero six है, तो वन क्या है, वो फर्स्ट सिग्निफिकेंट फिगर है। सेकंड क्या है, सेकंड आपका जो पाँच है वो सेकंड है, सिग्निफिकेंट मतलब सार्थक अंक है, और जीरो जो है वो थर्ड सार्थक अंक है, आठ जो है फोर्थ सार्थक अंक है, और पॉइंट के बाद के जो है सब क्या है टोटल। इसमें जब सार्थक अंकों की बात करें तो वो कितने हैं कि आपके छः। और यदि इसके हम बात करें, आपकी यहाँ पे लिखा है zero point zero one seven zero four, अब इसमें जो होंगे होंगे आपके नो सिग्निफिकेंट, जीरो आपका यदि एक नंबर नहीं है तो वो जीरो सिग्निफिकेंट नहीं होगा।
यहाँ पे भी ज़ीरो सिग्निफिकेंट नहीं होगा, मतलब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो आ रहा है, तो इस तरीके की यदि वैल्यू है तो आप सार्थक अंक उसको नहीं बोलेंगे। तो इसमें यदि पूछता है ऐसे नंबर में कि बताओ इस वाले नंबर के अंदर, इस नंबर के अंदर आपके सार्थक अंक कितने हैं, ठीक है, आपसे पूछता है तो आप इसमें देखेंगे कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ये, ये जो है नंबर आपके सार्थक नहीं होंगे, इसके बाद के नंबर आपके सार्थक अंक होंगे, जो कि वन है, सेवन है, ज़ीरो है, फोर है, ठीक है। तो सार्थक अंक मतलब एक वन से शुरू होना चाहिए आपका नंबर, चाहे वन हो, टू हो, फोर हो, फाइव हो, सिक्स हो, सेवन हो, मतलब एक अंक होना चाहिए, उसके बाद के नंबर्स को हम सिग्निफिकेंट के रूप में ले सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी जो है वैल्यू एक पूर्ण वैल्यू बनती है जिसको हम कहते हैं सार्थक अंक। देखिए तो इसमें सार्थक अंक कितने बने हुए, चार बने, क्योंकि one seven zero seven four, तो ये क्या एक, एक नंबर बना, वैल्यू बना, बट जबकि जीरो था तो ये कोई वैल्यू आप सार्थक अंक के रूप में नहीं लेंगे, ठीक है डियर। चलिए नेक्स्ट, ये आपसे पूछा जा सकता है कि सार्थक अंक बताओ इसके अंदर कितने हैं, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपना सार्थक अंक गिनने के नियम। आप सार्थक अंक गिनने के नियम क्या हैं ये आप जानेंगे। देखिए जैसे कि आपको एक नंबर दिया गया डियर, ये नंबर है आपके पास, ठीक है। अब इसमें देखिए आपको सार्थक अंक मतलब वन से स्टार्ट हो रहा है तो one two three point four five, तो टोटल फाइव आपके क्या हैं, सार्थक अंक हैं, सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। देन यदि आपका यहाँ पे आपका होता zero point zero five two zero three, तो इसके अंदर यदि हम सार्थक अंक की बात करें इस नंबर के अंदर, तो इसके इस नंबर के अंदर सार्थक अंक कितने होंगे, देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सार्थक अंक नहीं होगा, आपका सार्थक अंक होगा फाइव टू ज़ीरो थ्री, तो कितने होंगे, फोर आपके सार्थक अंक होंगे, एस एफ आपके होंगे, सिग्निफिकेंट फिगर्स आपके होंगे चार। इसी तरीके से आपको कैपिटल ज़ीरो, कैपिट मतलब कैपिटल ज़ीरो आपको मान लीजिए कुछ इस तरीके का एक नंबर दिया गया, तो इसके अंदर पूछ लेगा कितने सार्थक अंक होंगे, जैसे कि आपके चार होंगे। क्यों, आपका वन आया है, ज़ीरो से पहले वन है तो वन या टू या यदि ज़ीरो होता तो फिर वो ज़ीरो सार्थक नहीं होता डियर, ठीक है। देन उसके आपको एक फिगर आपको यहाँ पे भी दिया गया कि सपोज that आपके पास एक ही फिगर है, तो इसके अंदर बताओ कितना सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे, तो हम इसको किस तरीके से लिख सकते हैं, देखिए हम इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, और यदि हम देखें तो इसको जब इस तरह के फॉर्म में लिखते हैं तो आपके देखिए point one point two zero, तो ये कितना फिगर बनता है, और जो पावर है नीचे उसको काउंट नहीं करेंगे, ओनली इसको काउंट करेंगे तो कितने हो जाएंगे थ्री, क्योंकि आप वन पॉइंट टू ज़ीरो तो ये तीन आपके काउंट होंगे। इसी प्रकार आपको ये नंबर दिया गया है तो इस नंबर में देखें कितने सिग्नि सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, देखिए यहाँ पे थ्री है, फिर पॉइंट फाइव और ये कितने हैं, तीन और एक चार, तो चार आपके सिग्निफिकेंट नंबर हैं। अब आता है भाई आपके सटीक संख्याएँ। अब सटीक संख्याएँ क्या होती हैं, जिसको इंग्लिश में कहते हैं एक्सैक्ट नंबर्स। तो ये वो होती हैं कि वस्तु या निश्चित मानों को गिनने से प्राप्त अनंत संख्याएँ माने जाते हैं। उदाहरण, यदि आपके पास क्या है, पाँच सेब है, ठीक है, तो संख्या पाँच को सार्थक अंकों की अनंत संख्या माना जाएगा, ठीक है। तो ये एक उदाहरण के रूप में भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका सार्थक अंकों के साथ अंकगणितीय सक्रिया कौन कौन सी होती है। सबसे पहला आता है एडिशन और सब्ट्रैक्शन, जो जिसको हिंदी में कहते हैं जोड़ या घटाओ। तो जोड़ और घटाओ दोनों में अंतिम परिणाम में उतने ही दशमलव स्थान रखने चाहिए जितने सबसे कम दशमलव स्थान वाली संख्या में हो। उदाहरण के रूप में आप इसको देख सकते हैं। जैसे कि बात करें आपका, देखिए 1.457 है, अब यहाँ पे है 83.1। अब इन दोनों वैल्यू को आपको ऐड करना है, तो ऐड करने का आपने नियम देखा होगा, तो यही तो नियम है, बस उसी नियम को आपको यहाँ पे समझाया गया डियर। इसी तरीके से यहाँ पर घटाने के को भी समझाया गया है, ठीक है। तो ये तो आपको पता ही होगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आपका गुना और भाग, मतलब मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के भी आपको नियम बताए गए हैं। इसके अंदर गुना और भाग दोनों में अंतिम परिणाम उतने ही सार्थक अंक रहने चाहिए जितने कम से कम सार्थक अंक वाली मूल संख्याओं में हो। जैसे कि आपका 4.36 है और इससे आपको मल्टीप्लाई करना है, तो आपके कितने नंबर आने चाहिए, जैसे दो, दो चार और तीन, ये कितने हैं, तीन और दो पाँच, तो यहाँ पे भी कितने, तीन और दो पाँच। मतलब इसके आधार पर आप जिस नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जिस नंबर में, तो उतने ही पॉइंट तक नंबर्स वैल्यू आएगी। राउंड फिगर में आप ये वैल्यू देख सकते हैं, ठीक है। जैसे आप मल्टीप्लाई करते हैं पॉइंट वाली वैल्यू। अब लाइक आपका ये नंबर है, अब राउंड फिगर में आप कितना लेंगे, 0.0, तो राउंड फिगर में आपकी जो वैल्यू है ये आपकी निकल के आती है। बाद में जब आप इसको डिवाइड करते हैं, ये डिवाइडेशंस का रूल है कि आपकी जो लास्ट की डिजिट होती है राउंड फिगर में, वो आपकी फर्स्ट वैल्यू में कहीं ना कहीं निकल के आ जाएगी, जो आपकी लास्ट की तीन वैल्यू होती हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे समझाया गया है, इस तरह की वैल्यू को आप समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट है आपका भाई, देखिए अब हम बात करेंगे अपने वैज्ञानिक उपकरण एवं उनका यूज़, है ना, उनका उपयोग। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले पॉइंट्स, इनको आप याद करेंगे और बहुत अच्छा लगेगा आपको जो है इनको याद करने में भी और इनको देखने में भी। चलिए सबसे पहले आप बात करते हैं एमीटर। जो एमीटर होता है वो किसके लिए यूज़ किया जाता है। देखिए एमीटर का जो यूज़ है, और एमीटर आपका भाई ऐसा होता है, इसको आप आंखों में बसा लेंगे यदि आपको दिखता है तो आपको पहचानना है कि इसको क्या बोलते हैं, एमीटर। और एमीटर में ए आपको बना हुआ मिलेगा इसके अंदर, ठीक है। और इसके अंदर ये आपके नंबर्स होते हैं पॉइंट।
फाइव नंबर्स होते हैं, ज़ीरो से फाइव तक। और देखिए ये किस लिए होता है, ये भाई विद्युत धारा की शक्ति नापने के लिए यूज़ किया जाता है और इसकी यूनिट होती है एम्पियर में मापता है। मतलब किसको, स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, उसकी पावर को नापता है। बिजली की जो आपका करंट होता है, इलेक्ट्रिक करंट होता है, उसकी स्ट्रेंथ को नापता है एमीटर। ठीक है, याद रखेंगे, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव फॉर्म में। नेक्स्ट आता है अल्टीमीटर। अल्टीमीटर आपका देखिए कुछ इस तरीके का होता है और ये आपको फिगर देख याद रखना है, कभी कभी फिगर भी एग्जाम में दे दी जाती है कि बताओ ये कौन सा उपकरण है। ठीक है, तो इसका उपयोग हवाई जहाज़ों में ऊंचाई मापने के लिए किया जाता है। हवाई जहाज़ों में ऊंचाई मापने के लिए किया जाता है अल्टीमीटर का। अल्टीमीटर, अल्टीमीटर आपको देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है और ये किस लिए यूज होता है, हवाई जहाज़ों में ऊंचाई मापने के लिए, कितनी ऊंचाई पे हवाई जहाज उड़ रहा है। नेक्स्ट है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर और एयर आप इसको रिलेट भी कर सकते हैं। इसका उपयोग वायु की गति है ना, ये एनीमोमीटर का उपकरण आपने देखा होगा बहुत जगह। ठीक है, तो ये वायु की गति मापने के लिए यूज किया जाता है। मोस्टली राजस्थान में आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आप देखते हैं, नेक्स्ट है ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर देखिए आपकी यूनिट होती है और ऑडियोमीटर यह ध्वनि की तीव्रता, जो साउंड है उसकी स्पीड या इंटेंसिटी ऑफ साउंड को चेक करने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आया है आपका बैरोमीटर। जो बैरोमीटर है ये आपका इंस्ट्रूमेंट कुछ ऐसा दिखाई देता है और ये वायुमंडलीय दाब को नापता है कि वायुमंडलीय दाब को नापता है, एटमॉस्फेयर प्रेशर को मेजर करता है आपका बैरोमीटर। नेक्स्ट है बोलोमीटर। देखिए जो बोलोमीटर है ये आपका इंस्ट्रूमेंट कुछ इस तरीके का होता है। इसका उपयोग अवरक्त किरणों को मापने के लिए किया जाता है। जो इंफ्रा इंफ्रारेड रेडिएशंस होती हैं उनको मेज़र करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है बोलोमीटर का। इंफ्रारेड है ना रेडिएशंस को यूज जो करते हैं वो बोलोमीटर को मेजरमेंट करने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट आता है दूरबीन, है ना, तो दूरबीन आप देखेंगे जिसको टेलीस्कोप भी बोलते हैं। तो ये दूरबीन कुछ इस तरीके की होती है, आपने बहुत बार देखो खिलौने टाइप में भी आप लोगों ने देखी है। तो इसका उपयोग दूर की वस्तुओं को देखने के लिए कहता है। दूरबीन है मतलब दूर की वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है, व्यू डिस्टेंस ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कैलोरीमीटर। जो कैलोरीमीटर है उसका उपयोग जो ये किया जाता है वो उष्मा की मात्रा, क्वांटिटी ऑफ हीट, उष्मा की मात्रा को मेजरमेंट करने के लिए कैलोरीमीटर का यूज़ किया जाता है और कैलोरीमीटर इंस्ट्रूमेंट ये रहा। नेक्स्ट है कार्डियोग्राफ। कार्डियोग्राफ जो है यह हृदय की गतिविधियों का पता लगाने जिसे कार्डियोग्राफ परिकार्ड किया जाता है। हृदय की गतिविधि है ना, मूवमेंट ऑफ हार्ट, रिकॉर्ड एंड कार्डियोग्राफ, इसको इस जिससे कार्डियोग्राफ रिकॉर्ड किया जाता है कि उसकी जो वेव्स लाइन्स आप देख रहे हैं, ये जो फिगर्स आपके अप डाउन चलते रहते हैं, ये आपको जो है इसमें दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट है डायनोमो। डायनोमो देखिए, जो डायनोमो है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, जो आपकी मैकेनिकल एनर्जी है उसको इलेक्ट्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है आपका डायनोमो। ये भी क्वेश्चन पूछा गया। नेक्स्ट है डाय-, डायनेमोमीटर, विद्युत शक्ति को मापता है। जो डायनेमोमीटर है वो इलेक्ट्रिक पावर को मेजरमेंट करता है। यहाँ पे आपको फिगर शो नहीं हो रही, आप जो है इसको सर्च करके देख, देख, देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है भाई इलेक्ट्रोस्कोप। जो इलेक्ट्रोस्कोप होता है बल्ब टाइप का कुछ होता है, तो इसको भी क्या करते हैं, विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता लगाता है। ये विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता लगाने के लिए इलेक्ट्रोस्कोप का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है आपका एंडोस्कोप। जो एंडोस्कोप है, एंडोस्कोप यह शरीर के आंतरिक भागों की जांच करता है। एंडोस्कोप शरीर के आंतरिक भागों की जांच करता है, जैसे मॉनिटर है, फ्लेक्सिबल एंडोस्कोपी है, है ना। तो ये सब क्या है, ये भाई आपकी शरीर के आंतरिक भागों की जांच करने के लिए यूज इसका किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बात करते हैं। नेक्स्ट आपका फैदोमीटर। तो फैदोमीटर महासागरों की गहराई मापने के लिए किया जाता है इसका यूज। फैदोमीटर का यूज जो है महासागरों की डेप्थ ऑफ ओशंस को मेजर करने के लिए आपका फैदोमीटर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है आपका गैल्वेनोमीटर। तो गैल्वेनोमीटर कुछ आपका इस तरीके का डिवाइस होता है और इसका जो है यह कम परिमाण की विद्युत धारा मतलब electric current of low magnitude को मेजर करने के लिए आपका गैल्वेनोमीटर का यूज किया जाता है। Electric current of low magnitude, कम परिमाण की विद्युत धारा को मापने मापता है आपका गैल्वेनोमीटर। चलिए नेक्स्ट आपका है हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर जो आपका यूज किया जाता है वो होता है मेजरिंग स्पेसिफिक ग्रेविटी या रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड को चेक करने के लिए हाइड्रोमीटर का यूज किया जाता है। मतलब इसका उपयोग तरल पदार्थ जो लिक्विड फॉर्म होता है, लिक्विड है ना, होते हैं विशिष्ट गुरुत्व, लिक्विड पदार्थ की लिक्विड पदार्थ के विशिष्ट गुरुत्व डेंसिटी या सापेक्ष घनत्व को मापने के लिए किया जाता है इसका उपयोग, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका हाइग्रोमीटर। इसका उपयोग सापेक्षिक, सापेक्षिक आर्द्रता मापने के लिए किया जाता है, सापेक्ष आर्द्रता मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट होता है लैक्टोमीटर। दूध की शुद्धता मापने के लिए लैक्टोमीटर का यूज किया जाता है। देखिए ये रहा आपका लैक्टोमीटर, ठीक है, प्योरिटी ऑफ मिल्क। नेक्स्ट है आपका मैग्नोमीटर। जो मैग्नोमीटर है, मैग्नोमीटर का यूज आप किस लिए करते हैं, तो मैग्नोमीटर का यूज गैसों की दाब को मापता है। मैग्नोमीटर गैसों की दाब को मापता है। प्रेशर ऑफ गैस, जो गैस का जो प्रेशर होता है उसको मेजर करता है आपका मैनोमीटर। नेक्स्ट आप बात करते हैं माइक्रोस्कोप। जो माइक्रोस्कोप है इसका उपयोग छोटी वस्तुओं या जीवों को देखने के लिए किया जाता है माइक्रोस्कोप का। इसमें आप बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स को भी देखा जाता है, जैसे कि एक लाइक आपका ब्लड है, ब्लड के अंदर कितने पार्टिकल्स है, कौन-कौन से पार्टिकल्स किसते, तो उन उस ब्लड के पार्टिकल्स को भी इसमें फाइंड आउट करके देखा जा सकता है माइक्रोस्कोप के अंदर। नेक्स्ट है ओडोमीटर। तो ओडोमीटर यह है वाहन की जो आपका व्हीकल्स हैं, measurement the distance related by vehicle, तो वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापता है। जो वाहन द्वारा तय की गई दूरी है उसको मेज़र करता है आपका ओडोमीटर के अंदर किया जाता है, जो आपके व्हीकल्स के अंदर मोस्टली आपको देखने को मिलेगा। जो आपकी वाहन है, जो गाड़ियां हैं, बाइक है, उनके अंदर आपको इस तरह का मीटर, वो कौन सा मीटर होता है, वो ओडोमीटर ही लगा होता है। नेक्स्ट आप बात करते हैं पेरिस्कोप। जो पेरिस्कोप होता है इसका उपयोग समुद्र तल से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है, है ना। समुद्र तल से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पेरिस्कोप का यूज किया जाता है डियर। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका फोटोमीटर, इसका उपयोग प्रकाश की तीव्रता ज्ञात करने के लिए किया जाता है, है ना। इसका उपयोग फोटोमीटर का प्रकाश की तीव्रता मेजर करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं पेंटिसियोमीटर। जो पेंटिसियोमीटर, इसका उपयोग सेल, सेल के विद्युत वाहक बल को, सेल के विद्युत वाहक बल को मापने के लिए किया जाता है और ये होता है पेंटिसियोमीटर, ठीक है। पेंटिसियोमीटर आप देखेंगे कुछ इस तरीके का होता है, बैक से कुछ ऐसे दिखा जाता है और फ्रंट से आप इसको ऐसे देखते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा होता है, पेंटिसियोमीटर होता है, जो आपका measure the electromotive force E M F of cells को आप मेजर करता है। नेक्स्ट होता है आपका पायरोमीटर, है ना। यह एक रिमोट सेंसिंग विकिरण थर्मोमीटर है जिसका उपयोग सतह के उच्च तापमान को मापने के लिए किया जाता है, है ना। तो ये सेंसर टाइप का होता है डिवाइस जिसको पायरोमीटर बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं, आपका आता है रेडियोमीटर, है ना। यह रेडियोमीटर जो होता है इसका उपयोग विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मापना होता है, विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मापता है आपका रेडियोमीटर। डिवाइस देख सकते हैं, देखिए डिवाइस आपका कुछ इस तरीके के डिवाइस है और ये आपका जो है किसका भी कहता है, जो इमिशन ऑफ रेडिएशन एनर्जी होती है उसको जो है मेजर करने के यूज के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट आता है आपका सेलिनोमीटर। तो सेलिनोमीटर से विलयन की लवणता मापा मापी जाती है। इससे विलयन जो होता है सैलिनिटी ऑफ सॉल्यूशंस आपको मेज़र करने के लिए इस किसका उपयोग कहता है, सेलिनोमीटर का यूज़ किया जाता है डियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका सिस्मोग्राफ है ना। सिस्मोग्राफ भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए किया जाता है। और देखिए सिस्मोग्राफ का जो डाय है डायग्राम ये आप देख सकते हैं, और इसका ये पूरा एक इंस्ट्रूमेंट है। ये कैसा इंस्ट्रूमेंट है, ऊपर का फ्रेम होता है, वेट होता है, रोटेटिंग ड्रम होता है, वायर्स हैं, वाइब्रेशन है, बेस है। तो एक ही डिवाइस, पूरी डिवाइस आप लोगों ने देखनी होगी, आप यहाँ पे देख सकते हैं इस डिवाइस को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बात करते हैं अपना स्पीडोमीटर है ना। ये आपको मोस्टली वाहन में देखने को मिलेंगे। स्पीडोमीटर की जो वाहन है वो 10 की स्पीड पे, 20 की या 100 की या 70 की 80 की भी स्पीड चलता है, तो वो गति को रिकॉर्ड करने के लिए इसमें लगा जाता है स्पीडोमीटर। नेक्स्ट नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट है आपका स्फेरोमीटर। इसका उपयोग लेंस और गोले दर्पण जैसे किसी वस्तु की त्रिज्या को मापने के लिए किया जाता है, जो आकार में गोलाकार होता है उसे क्या कहते हैं, स्फेरोमीटर कहते हैं। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं आपका स्ट्रेबोस्कोप। इसका उपयोग आवर्त गति को मापने के लिए किया जाता है। स्टेप स्ट्रेबोस्कोप का यूज़ किया जाता है आपका आवर्त गति की मेजर मेजर पीरियोडिक मोशंस के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है आपका टैकोमीटर। हवाई जहाज और मोटर बोट की गति मापने में उपयोग किया जाने वाला उपकरण जो होता है आपका हवाई जहाज और मोटर बोट की गति मापने के लिए किया जाने वाला होता है उपकरण टैकोमीटर, ठीक है, इसका होता है टैकोमीटर। नेक्स्ट आगे बात करते हैं, नेक्स्ट आपका टेलीस्कोप। टेलीस्कोप आपका ये होता है, है ना, टेलीस्कोप, ये आपका टेलीस्कोप भी इसको कहते हैं, उसको भी हम जो है इंग्लिश में, इसका उपयोग अंतरिक्ष में दूर की वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है आपका टेलीस्कोप का, ठीक है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं आपका थर्मामीटर। इसका उपयोग तापमान मापने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग टेम्परेचर जब फीवर्स को मापने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं थर्मोस्टेट। यह एक विशेष बिंदु पर तापमान को नियंत्रित करता है। यह एक विशेष बिंदु पर तापमान को नियंत्रित करता है आपका थर्मोस्टेट। नेक्स्ट बात करते हैं अपना विस्कोमीटर। विस्कोमीटर यह तरल पदार्थों की श्यानता को मापता है। विस्कोसिटी ऑफ लिक्विड्स को मेजर करने के लिए विस्कोमीटर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं वोल्ट मीटर। यह दो बिंदुओं के बीच विद्युत विभवांतर को मापता है वोल्ट मीटर, ठीक है भाई। ये आपका कुछ इंपॉर्टेंट मुख्य उपकरण थे, इंस्ट्रूमेंट्स थे जो यूज़ किए जाते हैं आपके, है ना, लाइफ में कहीं ना कहीं हर एक फील्ड में देखने को मिलेंगे। और ये जो है आपके क्वेश्चन के ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से आपके बहुत इंपॉर्टेंट थे और एग्जाम में ये पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है मोस्ट। आप इसको एक बार और देखेंगे, अच्छे से रिकॉल करेंगे, एक से दो बार और वीडियो को देखेंगे तो आपको ये ईजिली याद हो जाएंगे और आपको फिगर को देख के इसको याद करना है, ठीक है। तो मिलते हैं इस तरीके की वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।